हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? I hope आप सभी अच्छे होंगे। chinugunnukirasoi में आप सभी का स्वागत है। आज हमारी रसोई बन में बन रही है कढ़ी, जो कि Rajasthani kadhi बनाएंगे हम। Rajasthani kadhi बहुत ही अच्छी बनती है, टेस्टी बनती है और ये खाने में बहुत अच्छी लगती है। चलो तो अब हम कढ़ी बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है दही। दही हमारा खट्टा नहीं होना चाहिए, ज़्यादा ज़्यादा खट्टा होगा तो कढ़ी बहुत ही खट्टी बनेगी, जो कि बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। मैंने दही ले लिया है और इसको इस तरह से मैं छाछ बना लूँगी। इसकी जितनी भी गुठलियाँ हैं ये ख़त्म हो जानी चाहिए। इस तरह से हम घुमा लेंगे। चाहे से आप हाथ वाली रई से भी इसको धीरे धीरे घुमा सकते हैं और इसकी जो गुठलियाँ हैं वो ख़त्म हो जाए उसके बाद हम इसमें पानी डालेंगे। पानी डाल के इसको फिर से घुमाएंगे, इसकी छाछ बना लेंगे। और कढ़ी, Rajasthani kadhi छाछ में ही बनती है, ना कि दही में बनती है, क्योंकि बिल्कुल पतली बनाते हैं हम लोग कढ़ी, इसीलिए हम मैंने डाला है एक चम्मच इसमें बेसन। बेसन के बाद डाल दिया है नमक और हल्दी। नमक हल्दी डाल के डालने के बाद में मैं अच्छी तरह इसको मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद गैस पे इसको चढ़ा दूँगी। इस तरह से गैस पे चढ़ाने के बाद हम इसको चलाते रहेंगे, रेगुलर चलाते रहना है जब तक कि ये उबलने नहीं लग जाती या फिर थोड़ी गाढ़ी नहीं हो जाती, अलग ही इसमें चेंज हो जाता है चलाते चलाते। उसके बाद इसको थोड़ी देर छोड़ छोड़ के चलाना है, छोड़ देना है, इसको उबलने देना है, फिर छोड़ देना है, फिर उबलने देना है। इस तरह से हमें इसको चलाना है। और जब ये अच्छी तरह उबल जाए, कम से कम दस से पंद्रह मिनट ये अच्छी तरह उबल जाए, तो इसमें फिर डालेंगे हम मिर्ची और धनिया। बहुत से लोग मिर्ची इसमें तड़के में भी डालते हैं, हम लोग ऐसे ही कढ़ी में मिर्ची डाल देते हैं और ये बहुत अच्छी लगती है, अच्छी तरह उबल भी लेती है। मिर्ची धनिया डालने के बाद और उबलने के बाद मैं इसमें डाल दूँगी कड़ी पत्ते, जो मीठा नीम आता है वो हम डाल देंगे, उससे इसमें टेस्ट बहुत अच्छा आता है, खुशबू बहुत अच्छी आती है। और उसको डालने के बाद मैं इसको फिर उबलने दूंगी। और अब मैंने छः सात कलियां लहसुन की ले ली हैं और लहसुन को मैं अच्छी तरह से कूट लूँगी। इस तरह से मैं लहसुन को कूट लूँगी। कूटने के बाद में हम लहसुन को डालेंगे। बहुत से लोग लहसुन को काट के और तड़के में डालते हैं, उसका टेस्ट अच्छा नहीं आता है। लहसुन को हमेशा कूट के ही डालना चाहिए। और मैंने लहसुन को कूट के अब मैं फिर कढ़ी में इसमें लहसुन को डाल दूँगी उबलने के बाद में। और फिर से इसको थोड़ी देर चलाएंगे हम, इसको मिक्स करेंगे और फिर उबलने देंगे। इस तरह से हमें कढ़ी को काफ़ी देर तक उबलने देना पड़ता है, क्योंकि ये बेसन जो है कच्चा रह जाता है तो कढ़ी में कोई टेस्ट भी नहीं आता है। इस तरह से अच्छी तरह से उबलने के बाद बेसन इसमें अच्छी तरह पक जाता है और कढ़ी बहुत अच्छी बनती है। ये देख सकते हैं कढ़ी अच्छी तरह उबल गई है और कढ़ी हमारी बनके तैयार हो गई है। मैं इसको ढक के और नीचे उतार दूँगी गैस पे। और अब मैं इसकी तैयारी करूँगी तड़के की। इसमें डाला है मैंने सरसों का तेल। तड़के के लिए हम लेते हैं सरसों का तेल। राजस्थानी लोग अधिकतर सरसों का तेल ही खाते हैं और कोई तेल यूज बहुत कम करते हैं और सरसों का तेल का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। मैंने इसमें डाल दिया है जीरा, हींग और दो तीन हरी मिर्ची डाल दी है काट के और इसमें डाल दूँगी मैं राई। और अब मैं ये तड़का उठा के डाल दूँगी कढ़ी में। ये आप देख सकते हैं तड़का डाल दिया है मैंने और इस तरह से कढ़ी हमारी बनके तैयार है। कढ़ी हमारी बिल्कुल सही बनी है, परफेक्ट बनी है, ना तो ज़्यादा गाढ़ी है और ना ही कोई पतली है। एक बार आप इस तरह से कढ़ी बनाना ट्राई ज़रूर कीजिएगा।